इंडिया गठबंधन ने चुनाव आयोग से मांग की है कि लोकसभा चुनाव बैलेट पेपर से करवाए जाएँ। गठबंधन का कहना है कि कई हारे हुए प्रत्याशियों ने ईवीएम पर सवाल उठाए हैं। ऐसे में जरूरी है कि चुनाव ईवीएम से ना करवाए जाएँ।
इंडिया गठबंधन से जुड़े लोगों ने निर्वाचन आयोग के नाम ज्ञापन सौंपा, जिसमें मांग की गई है कि ईवीएम मशीन पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाया जाए, देश में बैलेट पेपर के माध्यम से चुनाव किए जाएँ। madhyapradesh के कई हारे हुए प्रत्याशियों ने ईवीएम को अपनी हार का दोषी बताया है। उन्होंने कहा कि ईवीएम की गड़बड़ी के कारण हम चुनाव हारे हैं। वहीं chattisghar में बीएसपी प्रत्याशी ने भी ईवीएम मशीन पर सवाल उठाए हैं। उस प्रत्याशी को एक भी वोट नहीं मिला। उसने कहा है कि अगर मेरी बीवी या परिवार या समाज के लोग मुझे वोट ना दें, मैं मानता हूं, लेकिन मैं स्वयं का वोट तो दिया था, फिर वो मुझे कैसे एक भी वोट नहीं मिला। इंडिया गठबंधन के लोगों ने कहा कि लोकसभा चुनाव बैलेट पेपर से ही कराए जाएं।
बहुत लेटेस्ट खबर है, chattisghar में एक व्यक्ति बीएसपी से चुनाव लड़ा था, उसको उसकी पोलिंग बूथ पर उसका भी वोट नहीं मिला। उसने यहाँ तक मान लिया, हो सकता है भाई मेरी बीवी मुझे वोट ना दे, समाज परिवार के लोग ना दे, लेकिन जो स्वयं चुनाव लड़ रहा है वो तो अपने आप को वोट देगा। और उसने इस बात को शिकायत भी दर्ज कराई, पेपर में भी छपा ये बात, लेकिन इलेक्शन कमीशन को आंख बंद करके बैठा हुआ है। तो भाई लोकतंत्र है, इलेक्शन कमीशन को हमारा वोट बेचने का अधिकार के लिए नहीं बैठाया गया है। हम जिसको वोट दे रहे हैं वहां तक हमारा वोट पहुंचे इसके लिए बैठाया गया है। अरे हमको, और जिन देशों ने इस मशीन का निजात किया था उन्होंने भी इसको बंद कर दिया है, वहां पे भी वोट बैलेट से पेपर वोट हो रहे हैं, तो यहाँ पे भी होना चाहिए। हमारा देश लोकतंत्र का मंदिर है, सबसे बड़ा लोकतंत्र है हमारे देश में, और लोकतंत्र को मजबूर करने के लिए, मजबूत करने के लिए, विश्वसनीयता बनाए रखने के लिए सरकार की और इलेक्शन कमीशन की नैतिक जिम्मेदारी है। यदि एक जगह भी संशय उठता है तो उस संशय को दूर करें, और हमारी पुरजोर मांग है कि बैलेट पेपर से ही वोट हो, एकमात्र यही रास्ता है।
आप देख रहे हैं dakhal news.